নমস্কার, শুভ সকাল। তোমাদের সকলকে জানাই মহালয়ার আন্তরিক প্রীতি ও শুভেচ্ছা। आज मैं आप लोगों के साथ एक ट्रेडिशनल बंगाली अष्टमी लुक शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना। तो सबसे पहले मैं स्किन केयर कर रही हूँ। टोनर और सीरम मैंने अप्लाई कर लिया है। अब मैं मॉइस्चराइज़र यूज़ कर रही हूँ। सारे प्रोडक्ट्स के परचेस लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो मॉइस्चराइज़र को अच्छे से फेस में मसाज करने के बाद मैं लिप बाम यूज़ कर रही हूँ। लिप्स को भी मॉइस्चराइज़ करना इक्वली बहुत इंपॉर्टेंट है। अब मैं प्राइमर अप्लाई कर रही हूँ। प्राइमर को अपने हाथों के बीच वार्म करके पहले अपने टी जोन पे अप्लाई करूँगी, फिर पूरे फेस पे स्प्रेड कर दूँगी। अब हम मूव ऑन करेंगे हमारे आईब्रोज़ की तरफ। आईब्रोज़ बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ब्लैक और ब्राउन शेड को मिक्स करके अपने आईब्रोज़ को ड्रॉ किया है। बंगाली लड़कियों की आईब्रोज़ बहुत ज़्यादा डार्क और बुशी होती है, मेरे उतने डार्क नहीं है, इसलिए मैंने ज़्यादा आईब्रो ड्रॉ किया है। अब मैं कंसीलर से आईब्रो को क्लीन करूँगी। कंसीलर से अगर आपने कोई भी मिस्टेक मेकअप में कर दिया है ना, उसे आप क्लीन कर सकते हो। इरेज़र है एक तरह का कंसीलर मेकअप के लिए। तो मैंने अपने आईब्रोज़ को अच्छे से क्लीन कर लिया है ताकि एकदम शार्प और डिफाइंड लगे। देन हम हमारे फेस की तरफ मूव ऑन करेंगे। सबसे पहले मैं इल्यूमिनेटर यूज़ कर रही हूँ, मेबेलिन इल्यूमिनेटर है ये। फिर मैं फाउंडेशन अप्लाई करूँगी। फाउंडेशन मुझे आज थोड़ा सा ग्लोई और डूई चाहिए था, इसीलिए फाउंडेशन में मैंने थोड़ा सा सीरम मिक्स किया है। आप भी इस हैक को यूज़ कर सकते हो, बहुत अच्छा बेस क्रिएट होता है, बहुत ज़्यादा मॉइस्चराइज बेस क्रिएट होता है। तो फाउंडेशन को अच्छे से फेस पे डॉट करके फिर ब्यूटी ब्लेंडर की मदद से मैं फाउंडेशन को ब्लेंड करूँगी। आपको हमेशा ब्यूटी ब्लेंडर को डैबिंग मोशन में यूज़ करना है और ब्यूटी ब्लेंडर को हमेशा आपको डैम्प करके ही यूज़ करना है, आपको ड्राई ब्यूटी ब्लेंडर नहीं यूज़ करना। और यहाँ पे मैंने नाखून से खुद को एक खरोच पहुँचा दिया था। एनीवेज, तो अच्छे से फाउंडेशन को ब्लेंड करने के बाद हम अपने अंडर आइज़ पे, डार्क सर्कल्स पे कंसीलर अप्लाई करेंगे। और कंसीलर को मैं यहाँ पे ब्रश की मदद से ब्लेंड कर रही हूँ। इससे कंसीलर की कवरेज काफ़ी ज़्यादा अच्छी मिलती है। और ये कंसीलर ना बहुत जल्दी ड्राई हो जाता है क्योंकि बहुत ज़्यादा थिक है, इसीलिए आपको जल्दी जल्दी ब्लेंड करना होता है। ब्रश से ब्लेंड करने के बाद मैंने फिर से ब्लेंडर से इसे ब्लेंड कर दिया है।
नेक्स्ट हम फेस को हाईलाइट करेंगे। उसके लिए मैंने अपने bridge of the nose, cupid bow, chin पे कंसीलर को अप्लाई किया है एंड फिर से मैं इसे ब्रश की मदद से ब्लेंड करूँगी। एंड ब्रश की मदद से ब्लेंड करने के बाद फिर से मैं इसे ब्यूटी ब्लेंडर की मदद से ब्लेंड कर दूँगी। इससे अगर ब्रश की कोई भी लाइंस फेस पे पड़ जाती है ना, वो नहीं होती है। कंसीलर हमेशा वहीं पे ब्लेंड करें जहाँ पे आपने अप्लाई किया है। इससे कंसीलर की अच्छी कवरेज मिलती है, वरना कंसीलर की कवरेज ज़्यादा नहीं मिलती है। नेक्स्ट मैं अपने फेस को पाउडर की मदद से सेट करूँगी। यहाँ पे मैंने लूज़ पाउडर यूज़ किया है। जहाँ पे मैंने कंसीलर अप्लाई किया है वहाँ मैंने लूज़ पाउडर से सेट किया है एंड बाकी के फेस को मैंने कॉम्पैक्ट पाउडर से सेट किया है। अगर आपकी स्किन ड्राई है तो पूरे फेस को सेट करना आप स्किप कर सकते हैं। अब मैं एक्सेस पाउडर को डस्ट करके अपने अंडर आइज में पाउडर अप्लाई कर रही हूँ। इससे हमारे आई शेडो की जो भी फॉल आउट्स होंगे वो सारे रिमूव ईजिली हो जाएंगे। Okay, so eye makeup start किया है यहाँ पे मैंने। सबसे पहले एक पीच लाइट सा शेड लेके अपने पूरे आईलिड पे अप्लाई किया है। देन मैंने एक पिंक सा शेड लेके अपने आउटर कॉर्नर पे अप्लाई किया है और उसे अपने इनर कॉर्नर की तरफ ब्लेंड किया है। और जब हमें डिज़ायर कलर मिल जाए फिर हम रेड कलर को अपने आउटर कॉर्नर पे अप्लाई करके फिर अपने इनर कॉर्नर की तरफ अप्लाई करेंगे। आपको बहुत टाइम लेके आई शेडो को ब्लेंड करना है, वरना आई शेडो पैची दिख सकता है। तो आपको थोड़ा-थोड़ा प्रोडक्ट लेना है और देन ब्लेंड करना है। एक बारी में ज़्यादा प्रोडक्ट लेके आप कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। और मैंने यहाँ पे आउटर कॉर्नर की तरफ एक विंग क्रिएट किया है। जब आपको लगे आपका आई शेडो कंप्लीट हो चुका है देन हम अगले स्टेप की तरफ मूव ऑन करेंगे। और यहाँ पे मैं एक कट क्रीज ड्रॉ करूँगी। उसके लिए मैंने कंसीलर लिया है और उसे एक फ्लैट टॉप ब्रश में लेके कट क्रीज ड्रॉ किया है। आपको बहुत पेशेंस के साथ धीरे धीरे से ड्रॉ करना है कट क्रीज को। एकदम परफेक्ट बनाना तो मुश्किल है, बट आप चाहें तो इसे थोड़ा ठीक ठाक बना सकते हैं। नेक्स्ट हम कट क्रीज के ऊपर शिमर अप्लाई करेंगे और शिमर अप्लाई करने के लिए ना उंगली सबसे ज़्यादा बेस्ट होती है। देन हम फिर से रेड कलर को पिक करके मिडिल में जो लाइन बन चुकी है ना उसे डिफ्यूज़ करेंगे। कोई हार्श लाइन नहीं दिखनी चाहिए। नेक्स्ट हम आईलाइनर ड्रॉ करेंगे और हम थोड़ा सा थिक आईलाइनर ड्रॉ करेंगे क्योंकि आईलाइनर के अलावा Bengalis Ashtami look is incomplete. तो आपको थोड़ा सा टाइम लेके धीरे धीरे से आईलाइनर को ड्रॉ करना है। और नेक्स्ट मैंने अपने लोअर लैश लाइन पे काजल को अप्लाई किया है और इस काजल को हमने अप्लाई करके फिर ब्लैक आई शेडो के साथ इस काजल को ब्लेंड करेंगे।
इससे काजल स्मज भी नहीं होगी और काजल और भी ज़्यादा डार्क और इंटेंस दिखेगा। हमने अपने अपर लिड के ऊपर जो रेड कलर यूज़ किया है, उसी से हम अपने लोअर लैश लाइन को कंप्लीट करेंगे और अपने वाटर लाइन पे भी काजल को अप्लाई कर देंगे। इससे आँख थोड़ी सी खुली और बड़ी बड़ी सी दिखेगी। फिर हम मस्कारा अप्लाई करेंगे। अगर आप चाहें तो आप फॉल्स लैश स्किप करके दो से तीन कोट मस्कारा अप्लाई कर सकते हैं, बट मैंने यहाँ पे एक कोट ही मस्कारा अप्लाई किया है बहुत अच्छे से और बाद में मैंने फॉल्स लैश वेयर कर लिया है। आपको बहुत अच्छे से मस्कारा को अप्लाई करना है। नेक्स्ट हम फेस के बाकी की मेकअप कंप्लीट करते हैं। सबसे पहले हम कॉन्टोर करेंगे। अपने फेस को आपको थोड़ा सा चिजल्ड दिखाने के लिए, पतला दिखाने के लिए कॉन्टोर करना बहुत इंपॉर्टेंट है। और कॉन्टोर करने से ना आपकी पिक्चर्स भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी आती है। फिर हम नोज़ को भी कॉन्टोर करेंगे और नोज़ को कॉन्टोर करने के लिए मैंने यहाँ पे पतला सा एक ब्रश लिया है और नेक्स्ट हम ब्लश अप्लाई करेंगे। और मैंने यहाँ पे थोड़ा सा कम नेचुरल ब्लश अप्लाई किया है क्योंकि आई मेकअप काफ़ी ज़्यादा बोल्ड है ना, इसलिए ब्लश थोड़ा सा नेचुरल रखा है मैंने। मैंने अपने एप्पल ऑफ द चीक्स पे ब्लश को अप्लाई किया है, इससे फेस थोड़ा भरा भरा सा दिखता है। नेक्स्ट हम हाइलाइटर अप्लाई करेंगे अपने हाई पॉइंट ऑफ फेस पे, जैसे कि cheek bone, bridge of the nose, cupid bow, inner corners, brow bone, सब जगह पे हम हाइलाइटर को अप्लाई करेंगे। और ये हाइलाइटर ना काफ़ी ज़्यादा नेचुरल लुक प्रोवाइड करता है। नेक्स्ट हम लिपस्टिक अप्लाई करेंगे और यहाँ पे मैंने Maybelline super stay matte lipstick use किया है। लिंक और शेड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एकदम रेड सा शेड है ये, हॉट रेड है ये शेड बहुत। और फिर मैंने अपने मेकअप को फिक्स किया है मेकअप फिक्सर की मदद से। And yeah here is my final look. I hope video आप लोगों को पसंद आया होगा। पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much for watching. Bye.